आज की रेसिपी है पॉस्टिक से भरपूर गुड का दालिया ठंड के मौसम की यह special रेसिपी है इसे बनाने के लिए प्रिसर गूगर में एक चमज घी आट करेंगे अब लेंगे एक कप दालिया, गेहों के टुकडों से यह दालिया बनती है, आपको यह इसली मार्केट में मिल जाएगी, इसे घी में डाल देंगे, लो मीडियम फ्लेम पे इसे लगाता चलाते हुए भुनेंगे, सुनहरा होनी तक इसे भुनना है, तीन से चार मट भुनने के बाद इसमें सुनहरा कलर आ गया है, अब डालेंगे इसमें आधा कप गुड़, गुड़ को दालिया के साथ अच्छे से कर देंगे, मिक्स, आप जैसा मीठा खाना पसंद करते हो, उससे आप से गुड़ कम जादा भी कर सकते हैं, अब जिस कप से ह आपकर ढाई कप पानी आट कर देंगे, फिर से एक बार कर देंगे मिक्स, और मिक्स करने के बाद प्रिसर को करके ढखकन को लगा देंगे, अब इसमें तीन सीटी आने देंगे, तीन सीटी लगने के बाद गैस की फ्लिम को बंद कर देंगे, प्रिसर को कर अच्छे से ठंडा हो गया है, अब धकन को खोल देंगे, ये देखिए दालिया अच्छे से पक गया है, एक बार कच्ची से पूरे को मिला देंगे, अब इसमें तीन कब बाइल के हवा दूद डाल देंगे, कच्चे दूद का इस्तमाल यहां नहीं करना है, दूद के साथ दालिया को अच्छे से कर देंगे, मिक्स, बीच बीच में चलाते वे, और पास से साथ मिनट इसे हम दूद के साथ पकाएंगे, आप इस टाइम पे एक बार मिठास चेक कर ले, जरूद पढ़ने पर आप यहां गुड मिला सकते हैं, कुछ दिर पकाने के बाद यह अल्मोश तयार है, लास्ट में आट करेंग हैं, कुछ चाने के लेक भाद ऑद करेंगे